74 वीडियो है यह एंडियन पॉलिटी लक्ष्मिकांत की पेचली वीडियो में हम लोग कंपेर कर रहे थे नैशनल इमर्जेंसी को प्रेजडेंट रूल के साथ यहां पर उस कंपारजन को कंटिन्यू करेंगे फिर हम देखेंगे कि जब प्रेजडेंट रूल लगाया जाता है आर्टिकल 356 के देखे 125 से जादा बार प्रेजडेंट रूल इंडिया में लगाया जा चुका है और जादा तर बार यह इंप्रॉपर यूज की वज़े से लगाया गया है तो जो अलग-अलग कंवेंशन्स हैं जो अलग-अलग कोट जजज्मेंट्स हैं उनके हिसाब से सर इसे कंडिशन्स को डिसाइड किया गया है तो कुछ कंडिशन्स में अगर 356 लगाएंगे तो वह प्रॉपर कंडिशन्स होंगी कुछ कंडिशन्स में अगर 306 लगाएंगे तो वह इंप्रॉपर होंगी यानि कि महां पे 356 का गलत इस्तमाल किया जा रहा है तो इन सारी ची कर देता हूं इधर आपका नाशनल इमर्जेंसी और इधर आपका प्रेजडेंट डूल कल कॉलन टॉकिया था मतलब पिछली वीडियो में जो मैं ने पिछली वीडियो देखी जाके दो डिफरेंसिस मैं आपको पहले बता दिये थे कुछ डिफरेंसिस मैं आप और बताओंगी जब च्छे डिफरेंसि और बताओंगा देखिए दोस्तों जब नैंशनल इमर्जेंसी लगती है तो स्टेट लिस्ट के जो भी सबजेक्ट है उसके उपर नियम कानूर बनाने की के पास आती है पार्लेमेंट के पास तो नैशनल इमर्जेंसी के दौरान स्टेट लिस्ट के उपर सब्जेक्ट कौन मनाएगा केवल पार्लेमेंट ठीक है और यहां पे अपने आप से पार्लेमेंट किसी और बॉडी को यह ताकत नहीं देगी अभी देखिए दूसरे मैं को बे हिचक लगाया है ठीक है ना सिंटल गौर्मेंट ने तो प्रेजिडेंट रूल के जो नियम कानून है इसके उपर काफी बातचीत हो चुकि आपकी जुडीश्री में ठीक है न बहुत सा रिकोर्ट जेजमेंट आज सुके हैं सरकारिया कमिशन में भी इसकी बार्त की प्रेजिडेंट रूल पे लगाएगा पर प्रेजिडेंट रूल में और भी कुछ बाते हुए जो हम यहां डिस्कस करेंगे तो जब नाशनल इमर्जेंसी लगेगी तो स्टेट लिस्ट के ओपर नियम कानून पार्लेमेंट बनाएगा और कोई बाडी नहीं बनाएगी वह प्रेजिडेंट रूल लगा है तो उस प्रेजिडेंट रूल के दौरान स्टेट गवर्मेंट कैसे चलेगी उससे रिलेटन नियम कानून बनाने की ताकत प्रेजिडेंट को देता है लेकिन प्रेजिडेंट चाहे तो प्रेजिडेंट को ना देके किसी दूसरी उसको भी ताकत मिल सकती है तो किसी नई अथोर्टी को बना के भी ताकत दी जा सकती है लेकिन ज़्यातर केसे में ताकत प्रेजिडेंट को दी जाएगी इसलिए इसको प्रेजिडेंट आक्ट कहा जाता है तो एक तो डिफरेंस हो गया यह वाला आगे की डिफरेंस की बात कर और अगर यह अप्रूवल हर्च है महीने पर मिलता रहा तो नाशनल इमर्जनसी लगती जाएगी लगती जाएगी लगती जाएगी लेकिन जब बात आती है प्रेजिडेंट रूल की तो प्रेजिडेंट रूल के लिए एक अपर लिमिट क्या है तीन साल तीन साल से ज्यादा आपको president rule नहीं लगाना है और एक और check and balance जोड दिया है कि 44th constitutional amendment act 1978 की तुरू क्या किया गया है जो आपको पिछली वीडियो में ने बताया कि भाई देखे अगर एक साल से ज़्यादा आप कहीं पर president rule को extend कर रहे हो तो उस basis पर आप president rule को एक साल के आगे extend कर सकते है तो maximum constitutional limit के है तीन साल एक साल के बाद भी आपको extra checks लगाए गए लेकिन national emergency के उपर ऐसे कोई checks नहीं है अगर parliament ने हर चाह महीन पर approval दे दिया बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी फिर अगले difference की बात की जाए तो भाया national emergency बहुत जादा extreme है बहुत जादा extreme कैसे कि भाया एक बार national emergency लग गई तो center के और states के बीच के relation बदल जाएगे और center और सारे states के बीच के relation बदल जाएगे तो national emergency देश के किसी भी हिस्ते में लगी हो पूरे देश में लगी हो, वो बहुत exceptional वजहों से लगती है, जब वो exceptional वजहों से लगती है, तो central government के पास ताकत आजाती है, हर state के साथ अपने arrangement को बदलने की, लेकिन state में ऐसा नहीं है, इस state में जो state emergency लगती है, जिसको आप president rule कहते हो, वो किसी एक particular state में लगता है, तो जब के पास ताकत केवल उस state के respect में आएगी, पूरे देश में बाकी जगे arrangement चल रहा, वो वैसा ही वैसा चलता रहेगा, फिर अगला difference, अगर national emergency लगी है, तो national emergency को हर्च हमईने पर approval देना है, दोनों houses of the parliament के दौरा, लोकसभा के दौरा, राजसभा के दौरा, और ये approval, special majority से पा लिकिन जब यही president rule का proclamation को पहली बार लागाना है, या बाद में continue करना है, हर छेचे महीने के gap पे, तो लोकसभा और राजसभा में simple majority के साथ किया जा सकता है, फिर भाई, national emergency के दौरान, लोगों के fundamental rights automatically suspend हो जाते हैं, article 358 के अंदर, 359, article 358, article 19 को डील करता है, 359, सारे दूस fundamental articles, except 20 and 21, ये article 58 और article 359 के मैं detailed analysis कर चुका हूँ, मैं दوبारा नहीं बोलूगा, तो fundamental rights effect होते हैं, national emergency के दौरान, एक line में सुनिए, लेकिन, किसी भी तरीके के fundamental rights, state emergency के दौरान, यानि, president rule के दौरान, effect नहीं होते है, तो मान लीजे, मैं महाराष्ट में रह रहा हूँ, president rule लग गया, मेरे fundamental rights पर कोई effect नहीं आएगा, मैं जैसी जिन्दगी जी रहा हूँ, मैं वैसे ही जीता रहाँगा, बस होगा, क्या कि जो state government administration चला रही थी, वो administration चलाने लगेगा, लेकिन, लोगों के fundamental rights को, लोगों की लोजमना की जिन्दगी पर कोई फर्क नहीं आएगा, फिर एक final difference देखते हैं, अगर national emergency को अटाना है, तो लोग सबा एक resolution को पास करके national emergency अटा सकता है, ठीक है न, अगर president rule को अटाना है, तो president एक proclamation निकालेगा, लोग सबा एक अलग से resolution पास करें, ऐसा कोई भी constitutional article नहीं है, president एक proclamation निकालेगा, और national emergency हट जाएगी, अगर बात की जाए, national emergency की, तो पहली बार, sorry, president rule की, 356 की बात हो ली, यहाँ पर जो भी बाते होंगी, 356 की होंगी, तो पहली बार देश में, जो president rule लगा था, वो लगा था पंजाब में, 1951 में, अब तक देश के सारे राज्ये, president rule में एक या एक से जादा बार आ चुके है उसके लिए आपको लक्षमी कांत में एक table मिल जाएगा, table 16.2, आप उस table को जाके देख सकते हैं, वहाँ पर आप देखोगे, आंधर प्रदेश में 3 बार, अनुनाचल प्रदेश में 2 बार, सबसे ज़्यादा जो आपको table में दिखेगा, वो दिखेगा, मनिपुर, 10 बार, उसके लिए आपको उत्तर प्रदेश में दिखेगी, 9 बार, पंजाब में 8 बार, ठीक है, यहाँ पे यह जो सामने आपको figure नजर आ रहा है, इस figure में भी 124 बार जो emergency लगी है, हाला कि 125 से जादा बार अब तक emergency लग चुकी है, लेकिन एक basic idea आपको इस figure को देखके मिल जाए कि कहां पर कितनी कितनी बार emergency लगी है, emergency मतलब president rule, मैं यहाँ पर जब भी emergency बोल रहा हूँ, president rule बोल रहा हूँ, confused मत हुएगा, यहाँ पर president rule की बात हो रही है, national emergency की बात नहीं हो रही है, अब हम बात करेंगी कि कैसे इस president rule के provision को गलत तरीके से इस्तमाल किया जाएगा, तो लोगों का गुस्ता था बाई, सरकार की ओपर कि कैसे आप emergency लगा सकते हो, वो गुस्ता फूटा और 1977 में Congress Party हार गई, जनता पार्टी आएगी, तो जनता पार्टी की जो government थी, जिसमें प्राइम मिनिस्टर बने मुरारजी दिसाई, उन्होंने 9 state में president rule लगा दिया, और तो अब्वेसी बात है, इन्होंने अपना गुस्ता निकालने के लिए Congress Party को States से हटा दिया, और ये बोल दिया कि States में जो Congress की Party है न, ये electorate की wish को फुल्फिल नहीं करती है, अब यहां से चीजों का politicization होना शुरू करेगा, यहां पे अब लोगों की, लोगों का will come for political parties, जो political executives हैं, उनकी विम्स और फैमसी ज्यादा आने लगेंगे, उसी तरीके से 1987 में जो मुरार्जी दिसाई की government बनी, जन्ता पार्टी की, 1980 में गिर गई, 1980 में फिर से election हुए, Congress Party power में आई, Congress Party power में आएगी तो पहले जो 9 states जहां से Congress की सरकार को अटाया था, अब उनी 9 states से non Congress की सर प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश में, राजिस्थान में, यहां पे जब 1992 में इन तीन BGP rule states में President rule लगाया गया, तो यह बोला गया कि भाया यह जो state की सरकारे हैं, यह religious organizations के ओपर checks and balances नहीं ला रही है, कुछ Hinduत्वा ideology को promote किया जा रहा था, ज्यादा मैं कुछ नहीं और करेक्टर के अंगेस्ट हैं, तो आप इन religious organizations को control करो, इन तीन BGP rule states में बात मानी नहीं, control किया नहीं, तो भाया, Congress की सेंटर की सरकार ने इन तीन BGP rule state में लगा दी President rule, यानि की State Emergency, अभी जब यहां पे President rule लग गया, तो अब विसी बात है कि अब Supreme Court में जाएगा case, ठीक Supreme Court ने बोला कि 1992 में यह जो BGP rule states में जो emergency लगाई गई थी, यह emergency सही लगाई गई थी, चुकि secularism is a basic character of Indian constitution, secularism is a part of basic structure of Indian constitution, और अगर कोई भी सरकार हमारे सम्विधान में दिये गए, basic structure के against काम करेगी, तो भाया, उसके खिलाफ action होगा, यह action केंदर की सरकार ने लिया, तो य action सही है, लेकिन at the same time Supreme Court ने यह भी बोला, कि भाया, यह जो President Rule लगाया गया था, नागा लैंड में 1988 में, करनाटका में 1988 में, करनाटका में 1989 में, और मेखालया में 1991 में, यहां पर जो President Rule लगाया गया, यह गलत है, तो S.R.Bomai case 1994 में Supreme Court ने बोला कि आपने 1992 में मदर प्रदेश हिमाचल प्रदेश, राजिस्थान, इन बीजेपी रूल स्टेट्स में जब आपने President Rule लगाया तो वो सही है, चुकि वहां पर Secularism को खतरा था, लेकिन नागा लैंड में 1988 में लगाया, करनाटका में 1989 में लगाया, मेखालय में 1991 में लगाया, वो गलत है, अब आप यहां से देखोगे कि Supreme Court का एक जो Balancing Act है वो आने लगेगा, Supreme Court अब यहां पर जो excessive executive का जो interference हो रहा था, यह जो सरकारे बेकार में अपने मतलब के लिए जो constitutional provisions को तोड रही थी, इसको रोखने के लिए Supreme Court का proactive involvement होना शुरू करेगा, और यहां पर Supreme Court एक लगाम लगाना शुरू करेगा executive के ओपर और legislature के ओपर, यहां पर हमारे बाबा साब के statement को भी देखते हैं, बियार अमेटकर साब ने constitution की assembly debates में क्या बोला, यह constitution की assembly decades, यह जो debates है, इसका पूरा एक फोता है, जिसको maintain करके रखा गया, यहां पर देखिए बाबा साब क्या बोल रहे हैं, यह बोलते हैं, कि जो article 356 को हम लोग ला रहे हैं, ना constitution में, हम इसको expect करते हैं कि यह एक dead letter की तरह लहेगा, dead letter मतलब कि एक ऐसा letter जो कि dead है, जिसको हम तभी खोलेंगे जब कोई exceptional circumstance आता है, वैसे इसको ना प्रयोग किया जब, बाबा साब को यह बात पता थी, यह 356 बहुत extraordinary ताकत है, और center को 356 को इस्तमाल करना चाहिए, बहुत exceptional circumstance में, चुकि हमारा जो समविधान है, भलेस में federalism लिखा नहीं, बट वो federal समविधान है, यहाँ पर state governments को ताकत दी गई हो, center government पूरी ताकतवर है नहीं, तो center government को अगर constitutional provisions को implement करवाना है, तो वो 356 का इस्तमाल कर सकती है, अगर कोई state government sectionist tendencies करती है, जबरदस्ति धर्म के नाम पे लडाती है, तो center 356 का इस्तमाल कर सकती है, बट center के वल अपने कामों के लिए, अपने राज को बनाने के लिए, state governments को दबाने के लिए, political party की जो petty politics चलती है, उसको meet करने के लिए, इस article 356 का प्रेयोग नहीं करे, इसलिए बाबा सा है, कि यह dead letter रहे नहीं है, और बाज में अभी से 10-15 साल बहले, HV कामत करके एक member है, ठीक है न, constituent assembly के, वो constituent assembly की member थे, उन्होंने क्या बोला, कि अंबेटकर साब is dead, but articles are very much alive, यानि यह articles, जिसको बाबा साब ने बोला था, कि हाँ भाई, यह dead letter है, इनको नहीं इस्तमाल किय जाएगा, बाबा साब तो चलेगे, लेकिन यह articles आज भी alive है, और इन articles का प्रियोग कर रहा है, central government और legislature, state की government को, state की सरकार को दबाने में, चुकि central government अकेले इनका misuse नहीं कर सकती है, औविसी बात है, नागर कहीं पर president rule लगाया गया है, तो इसको parliament approval देगा, तभी वो लाग 38th Amendment Act 1975 1975 ने क्या बोला, कि भाईये देखें, जब भी आर्टिकल 356 की बात आएगी, तो आर्टिकल 356 को proclamation करना है या नहीं करना है, इसमें president की ताकत final है और conclusive है, और अगर प्रेजिडेंट को लगता है कि हाँ आर्टिकल 356 आना चाहिए, तो वो final होगा, इस ताकत को किसी पर लगभा हुआ, तो मतलब अगर आप president rule को लेके आ रहे हो, तो कोई भी court उसमें interference नहीं कर सकती, यानि कि यहाँ पे legislature और executive, in fact, executive अपने आपको एक limit से ज़्यादा ताकत वर कर रहा है, और जो judiciary को responsibility दी थी हमारे सम्विधान ने, कि जब भी legislature और executive अपनी सीमा लांगेंग से बोला, कि देखे, president 356 के अंदर president rule लगा सकता है, no doubt, लेकिन उसके against judicial review की ताकत रहेगी judiciary की पास, यानि judiciary की जो ताकत है ना, यह आप नहीं छीन सकते हैं, यह किसने बोला, 44th amendment act 1978 ने, तो 44th amendment act 1978 ने judiciary की ताकत को restore कर दिया, जिसको छीन लिया गया तो 38 amendment act 1975 की दुरू, अब ह तो कुछ propositions लाए गए, supreme court के दौरा, on the imposition of president rule in the state under article 356, जब भी 356 के अंदर कहीं पर president rule लगाया जाएगा, वहाँ पे कौन कौन से propositions को follow किया जाएगा, किन-किन factors को देखा जाएगा, यह बोमाई case 1994 में supreme court ने बताया, supreme court ने सबसे पहले बोला कि अगर presidential proclamation लगता है president rule का, तो that is subject to judicial review, यानि judiciary यह चेक कर सकती है, कि वो president rule जो लगाया गया, सही है या गलत है, उसके बात, अगर president rule कहीं पर लगाया जा रहा है, तो वो किसी particular relevant material के basis पर होना चाहिए, वो relevant material एक document हो सकता है, एक report हो सकती है, और उस report में वो reasons लिखे रहेंगे, जिन reasons के आधार पे president rule लगाया गया है, और वो reasons irrelevant नहीं होने चाहिए, फाल्तू के नहीं होने चाहिए, पैटी नहीं होने चाहिए, वो major reasons होने चाहिए, वो अलग बात है, कि वो जो reasons हैं, वो सही हैं, गलत हैं, उनके background में क्या है, यह judiciary चेक नही आपको hypothetical example दे रहा हूँ, अगर राजस्थान में अभी के लिए president rule लगा दिया जाते हैं, राजस्थान में congress की सरकार है, और मालिजे center की BJP की सरकार, राजस्थान में president rule लगा देती हैं, और जो center की सरकार है, वो reason देती है, कि जो राजस्थान की सरकार है, वो secularism के प्रोवि secularism का सिधान्त है, क्या ये एक प्रॉपर रीजन है, president rule लगाने के लिए, ठीक है ना, अब सच में secularism के सिधान्त को राजस्थान की high court ने violate किया है, या नहीं किया है, ये inquire करना supreme court के jurisdiction में नहीं आता है, ऐसा S.R. Bumai case 1994 ने बोला, तो जो भी reasons उस document में इस report में दिये है, central government president rule लगाने के लिए, वो reasons relevant हैं या नहीं है, ये देखा जाएगा, हलाकि वो reasons कितने सही हैं और कितने गलत हैं, ये देखना supreme court का काम नहीं है, I hope आप समझ पा रहे हो, नहीं समझ पा रहे हो, तो फिर से सुनो जो मैंने बोला है, समझ में आएगा, और जब इन reasons के आधार पर president rule लगाया गया है, तो center के ऊपर ये responsibility है कि वो prove करें, कि हाँ भाई, ये relevant material exist करता है, और हमने इसके basis पे president rule लगा दिया, ठीक है, यहाँ पे देखे लिखा हुआ चौते point में, the court cannot go into the correctness of the material, और its adequacy, तो ये जो मैंने आपको बताई दिया, उसके बाद, पांच्वा point, अगर Supreme Court बोल देता है, कि जो president proclamation लगाया गया है, ये unconstitutional है, invalid है, तो उस case में Supreme Court के पास ये ताकत है, कि भाईया, जो state government जिसको dismiss कर दिया गया है, उसको फिर से restore किया जाए, और state legislative assembly को फिर से revive किया जाए, अगर वो suspend हो गई थी, dissolve हो गई थी, यहाँ दो चीज यहां थी, suspension, dissolve, suspension मे क्या होता कि state legislative assembly को आपने inactive कर दिया, ineffective कर दिया, उसके बास ताकत नहीं छोड़ी, dissolve क्या हुआ, कि आपने state legislative assembly को dissolve कर दिया, तो मतलब अब नए elections होंगे, नए MLA चुनके आएंगे, जो पुराने MLA थे, अब वो MLA ही नहीं रहे, तो यह होता, dissolve, suspend, मतलब जो पुराने MLA थे किसी भी state में अगर president tool लगाया गया है, तो उसकी जो state legislative assembly है, जब presidential proclamation आएगा ना, उस समय पे उस state legislative assembly को केवाद suspend कर सकती है, जब तक पार्लियामेंट का approval नहीं मिलता है, उस president tool को, तब तक उस state legislative assembly को dissolve नहीं किया जा सकता है, आप समझे, executive ने किसी state में president tool लगा दिया, तो मा राजस्थान की जो राजसरकार हैं, उनके जो MLA हैं, वो MLA बने रहेंगे, कब तक MLA बने रहेंगे, जब तक पार्लियामेंट के लोग सभा, राजसभा में एक presidential rule का proclamation पास नहीं हो जाता है, और अगर वो पास हो गया, उसके बाद central government के पास, यानि कि president के पास ये ताकत आ जाएगी, कि वो चाहे, तो state legislative assembly को dissolve कर दे, जो MLA पहले थे, वो अब MLA नहीं बनेंगे, नए MLA के लिए फिर से election होगा, और माल लिजे, उस president proclamation को पार्लियमेंट से सरकार पास नहीं करा पाई, तो assembly जिसको suspend किया था, वो फिर से reactive हो जाएगी, ठीक है, एक चीज हो गई, फ religion के साथ associate नहीं करेगा, religious organizations के साथ dealing कुछ इस तरीके से होगी, कि कि किसी भी एक particular religion की तरफ state का या government का favor नहीं दिखेगा, तो यह होता है secularism का सिधान्त, अभी secularism का सिधान्त हमारे समयधान का एक basic feature है, तो अगर कोई state government anti-secular activities करती है, दंगे भढ़काने की कोशिश करती है, कि किसी एक religion को दूसरे religion से ज़्यादा importance देती है, तो भाई, center की सरकार 356 के अंदर उस state में president rule लगा सकती है, ठीक है, फिर भाई, state government के पास legislative assembly का confidence है या नहीं है, इस बात पर decision उस state legislative assembly के floor पे लिया जाएगा, होता क्या है, जब भी MLS चुनते हैं, वो MLS में जो सबसे political party होती है, उनका जो leader होता है, वो अपनी majority को सिद्ध करता है, अभी मान लीजे कि कि किसी state legislative assembly में इस बात पर बाहस है, कि जो ruling government उसके पास state legislative assembly के majority का support नहीं है, तो उनके पास majority का support है या नहीं है, ये decide होगा on the floor of the house, और जब तक ये on the floor of the house decide नहीं होता है, तब तक उस ministry को power से हटाना गलत है, नहीं हटाया जा सकता, ओके, फिर नवा point देखिए, नवा point क्या बोलती है, कि जब भी कोई नए political party आती है center में, तो उसके पास ये ताकत नहीं है, कि वो जो ministries, मतलब दूसरी political party ने state में जो अपनी ministry बना रखी है, उनको अटा दे, मतलब कि for example, state में किसी दूसरी सरकार की ministry, किसी दूसरे political party की ministry है, और center में किसी दूसरे political party की ministry है, तो केवल इस basis पे कि center में किसी दूसरे political party की ministry है, जो non-center वाली political parties ने अगर सरकारें बना रखी है स्टेट में तो उनको बर्खास कर दे यह ताकत नहीं है और फाइनली दसवा पॉइंट आर्टिकल 356 के अंदर जो भी ताकत दी गई है यह बहुत एक्स्ट्राओर्णरी ताकत है और इस एक्स्ट्राओर्णरी ताकत को केवल और उकेशनली इस्तमाल करना है जम मन आये तब उठा के इसको इस्तमाल कर लिया यह गला थे जो अब तक हुआ है ठीक है दोस्तों अभी इसके बाद केस ऑफ प्रॉपर और इंप्रॉपर यूज भी बचा है बड़ उसको अभी मैं डिसकस नहीं कर सकता चुकि समय नहीं बच जाया दोस्तों तो उसको अगली वीडियो में फाइनेशल इमर्जेंसी के साथ डिसकस कर लिया जाएगा थैंक यूफर वाचिंग दिस वीडियो फ्रेंट्स आई होप आपको यह वीडियो पसंद आयो हैव अग्रेंटे कि अभी एलही हैव झीडियो पसंद एल वा कि एलही हैव झाल बचल को आभी और ले बचल को से खंब आपको एलिए हैवड़ भी पसंद़े हैव झाल कर जाए खरेंगानेशल आएव झाल वा झाल कर लोग एल नहीं हैग्र